हलो एवरिवान मैं हूँ डॉक्टर शिक्ष और आपका स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल पे तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिसकस करूँगी सिबेशियस सिस्ट के बारे में यह क्या होता है क्या इसकी फॉर्मेशन का कारन होता है क्या इसके सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं और क्या-क्या हो में पेती में ऐसी मेडिसिंस हैं जो कि इसके ट्रीट्मेर्ट में काफ़ी जादा फायदWelcome होती है तो आज इनी सब चीजों पर चर्चा करेंगे, यह वीडियो अन तक जरूर देखें, यह वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है और अगर आप मेरे चानल पर नए हैं, तो नीचे देगे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके ऐसी और इनफॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे स्किन के उपर जब छोड़ छोड़े लंप्स या गाठे बननी शुरू हो जाती हैं, तो उनको सिबेशिय सिस्ट बोलते हैं यह जो सिस्ट होते हैं, यह सिंगल भी हो सकता है, मल्टिपल भी हो सकते हैं इनका जो कलर होता है, वो फ्लेश कलर होता है, यानि कि आपके स्किन के कलर का होता है हात लगाएंगे तो थोड़े firm nature के होते हैं, कुछ थोड़े soft nature के होते हैं, well defined होता है इनका size जो है vary करता है, यह mutr के धाने जितना size है उतना हो सकता है या फिर सकता है, जनरल होते हैं ये slow growing होते हैं, काफी सालों तक आप देखेंगे कि बहुत धीरे-धीरे बढ़ रहे हैं और ये जाधा तर जो है adults में देखे जाते हैं, बच्चों में इनके cases जो है वो बहुत कम rare देखे जाते हैं ये जो growth होती है, ये non-cancerous growth होती है, harmless होती है, इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं होती अब बात करते हैं इसके formation की, कि इसका क्या reason होता है बनने का आपकी जो skin होती है, उसमें बहुत सारे glands होते हैं, कुछ sebaceous glands होते हैं, या oil glands होते हैं तो ये oil glands, ये sebaceous glands जो है या आपकी skin में जाके खुलते हैं या फिर आपके hair follicle जो होते हैं, hair जो होते हैं आपकी skin में उन में जाकर खुलते हैं तो जब इन glands में किसी तरह के कब blockage हो जाता है या इनका जो opening है वो बंध हो जाता है किसी तरह से तो वहाँ पर जो अंदर ये sebum secrete करते रहता है, ये oily substance secrete करते रहता है, वो अंधर ही भरता जाता है, capsule kind of form कर लेता है अंदर, और आपके skin में as a guard के रूप में ये दिखाई देता है, तो ये इसके बनने का कारण होता है, अब बात करते हैं कि क्या-क्या reason है जिसके वज़े से ये duct जो है, वो बंद हो सकती है, तो सबसे पहला कारण होता है, अगर आपको कोई injury हो गई हो, यानि कि आपके कोई body में scratch पड़ा हो, या पर surgical injury कोई हो गई है, उस वज़े से आपको sebaceous cyst के problem हो सकती है, अगला कारण है, अगर आपके sebaceous duct में ही कोई problem हो, उसकी growth में ही कोई problem हो, तो तब आपको ये problem जो हो सकती है, अगला reason है, अगर आप में कोई hormonal changes हो रहे हो, या hormonal imbalance हो, तो उस वज़े से भी ये जो problem हो देखी जा सकती है, इसका एक और reason हो सकता है, अगर आपका जो hair follicle है, या फिर आपके hair है, छोट-छोटे हाथों में, या पैरों में, बोड सकता है, अब बात करते हैं, इसके symptoms की, तो ये जो problem होती है, या ये जो cyst होता है, या आपकी body में हर चीके दिखाए दे सकता है, बट इसके common sides होते हैं, या जादा तर दिखने वाली sides होती है, वो होता है, आपका scalp, यानि की सर, आपका genital area होता है, scrotum area होता है, वहाँ पर य जादे देखने को मिल सकते हैं, ऐसे cases आपके हतेली पे या फिर आपके पैरों के तले पे देखने को बिल्कुल नहीं मिलते हैं, तो यह इसकी common sides होती है, आप symptoms की बात करते हैं, तो इसमें generally एक painless lump होता है, painless gart होती है, इसमें किसी दरे का दर्द नहीं होता, बट इसमें अगर कोई infection हो जाए, उस वज़े से वहाँ पर inflammation हो जाए, swelling हो जाए, तो इन गाठों में जो है, वो pain हो सकता है, बट यह बहुत rarely देखा जाता है, इसमें कुछ लोगों को बहुत हलकी सी खुझली महसूस हो सकती है, कुछ लोगों को बहुत जादा खुझली महसूस हो सकती है, इसे के साथ सथ अगर यह problem आपके scalp area में हो, यानि की sir के area में हो, तो फिर वहाँ पर जिस area में यह lump होगा, वहाँ पर आपको hair loss की शिकायद भी हो सकती है, इसके पहचान के लिए एक indicator यह होता है, कि यह जो cyst होते हैं, इनमें एक blue color का dot या punctum जो है, वो देखने को मिल सक सकता है आपको, तो इस तरह से इसका पहचान किया जा सकता है, इसी के साथ सथ इसमें जो अंदर fluid होता है, या अंदर जो इसका material होता है, वो grayish, whitish color का हो सकता है, और इसमें काफी जादा smelling kind of nature भी होता है, इस discharge का, अब बात करते हैं इसके treatment की, तो generally यह harmless होते हैं, इस हो जाते हैं, या गायब हो जाते हैं, अगर आपको इसमें कोई pain हो, या फिर आपको कोई problem हो रही हो, uncomfortable feel हो रहा हो, या आपको cosmetic reasons के वज़े से यह निकलवाना हो, तो आप इसका treatment ले सकते हैं, होमेपेती में ऐसी कई medicines हैं, जो कि आप कुछ time लेके, सिबिशे सिस्ट से, बि पेशन एक बहुत बिमार पढ़ जाता है, tonsils की बहुत जादा दिक्कत होती है, inflammation हो जाती है tonsils में, तो ऐसे cases में अगर आपको इस सिस्ट की problem हो रही है, तो फिर आप ये medicine जो है, इसकी 30 potency में दो दो बूंदे करके दिन में तीन बार ले सकते हैं, अगली medicine है, काली आयोड, 30 काली आयोड उन cases में दिया जाता है, जहां पर आपके scalp area में ऐसे cyst जो है, वो देखे जाते हैं, ऐसे patient जो होते हैं, उनमें बहुत जारा saliva या थूख का production होता है मुँ में, और उनके thirst भी बहुत जादा होती है, बहुत जादा प्यास लगती है, ठंडी चीजों से, जैसे की खाना, पीना, ठंडी चीज जो होती है, उनसे उनको तबित जो है, बहुत खराब हो जाती है, especially जो milk होता है, वो उनको बिल्कुल सूट नहीं करता, तो ऐसे cases में आप ये medicine जो है, इसकी दोदो बूंदे करके दिन में तीन बार ले सकते हैं, अगली medicine है, हैपार सल्फ 30, अगली medicine है, ग्रिफाइटिस 30, ग्रिफाइटिस 30, एक बहुत अची medicine होती है, स्किन के problems के लिए, अगर आपको बहुत बड़े cyst हो रहे हैं, उन cases में आप ये medicine ले सकते हैं, ये cyst को dissolve करने में काफे जादा helpful होती है medicine, तो ऐसे cases में आप ये medicine जो है, इसकी दोदो बूंदे करके दिन में तीन बार ले सकते हैं, अगली medicine है थूजा 30, थूजा एक बहुत अ medicine होती है, अगर आपके skin में कहीं भी lump formation या कोई भी outgrowth हो जाता है उसके लिए, अगर आपको ऐसी cyst की problem अपने covered parts में हो रही है, तो ऐसे cases में आप ये medicine जो है, इसकी दोदो बूंदे करके दिन में तीन बार ले सकते हैं, इसी तरह और भी medicine होती है, जैसे की phytoleca, silicia, calcarea floor, ज तो फिर आप अपने नजदी की homeopath के पास जाके पूरी case history देकर अपने लिए acceptable medicine जो है वो ले सकते हैं, अब बात करते हैं इसकी precaution की कि आपको क्या करना है ताकि इसमें जादा problem ना हो आपको, तो सबसे पहले आपको hygiene maintain करके रखना है, second आपको इसको बिल्कुल touch नहीं करना scratch नहीं करना है, squeeze करने की बिल्कुल आपको इसमें कोशिश नहीं करनी क्योंकि आप जराब इसको दबाएंगे, तो यह जो capsule होता है वो अंदर की तरफ burst होकर, अंदर की तरफ infection create कर सकता है, तो इसलिए आप इसको squeeze बिल्कुल मत करिए, इसके साथ साथ आप इस पर गरम सेख भी कर सकते हैं, यह सारे precautions को याज रखकर और जो भी मैंने medicine बताई है, अगर आपको वो symptoms के साथ से match कर रही है, तो आप यह ले सकते हैं, और आपकी problem जो है, वो धीरे-जीरे करके खतम हो जाएगी, तो इस वीडियो में इतना ही, आशा करती हूँ आपको पसंद हाई होगी इस वीडियो को अपने दोस्तों तक, अपने रिलेटिव्स तक शेर करिए ताकि उन वो भी इन सब चीजों से aware हो सके, तो मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में और informative content के साथ, till then goodbye, stay healthy, stay aware